बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मनी सप्लाई जो कि एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट टॉपिक है Monetary Economics का, और जिसके बारे में स्टूडेंट्स को अक्सर कन्फ्यूजन्स होती हैं, जिसके बारे में उनकी क्लैरिटी नहीं होती, उसको हम स्टेप बाय स्टेप एक एक एंगल से, एक एक एस्पेक्ट से डिस्कस करते जा रहे हैं। तो अभी तक हमने Monetary Base, जिसे Central Bank की मनी कहा जा सकता है या जिसे Central Bank की मॉनेटरी लाइबिलिटीज कहा जाता है, उसको हमने डिटेल में डिस्कस किया और उसके कोई सिक्स डिटर्मिनेंट्स हमने डिफरेंट तरीके से देखे और उनके इफेक्ट Central Bank की बैलेंस शीट पे या उसकी एसेट और लाइबिलिटीज पे देखे। फिर फाइनली हमने कंक्लूड किया कि Central Bank का कितना कंट्रोल हो सकता है Monetary Base पे, और हमारा कंक्लूजन ये है कि उसका इम्परफेक्ट कंट्रोल है, हंड्रेड परसेंट कंट्रोल नहीं है। अब हम इसी सीक्वेंस में एक स्टेप और आगे जाते हैं और अब हम उस मनी की बात करते हैं जो मनी हमारे लिए डायरेक्टली रेलेवेंट है। मसलन रिजर्व अकाउंट हमारा तो नहीं होता, वो बैंक्स का होता है, लेकिन करेंसी से तो हम डायरेक्टली डील करते हैं, और करेंसी तो चले Monetary Base का भी पार्ट थी, लेकिन रिजर्व उसका पार्ट था, वो हमारी डायरेक्ट डीलिंग में नहीं होता। लेकिन एम वन की डेफिनेशन में तो हमने पढ़ा था कि करेंसी के साथ रिजर्व्स नहीं होते, चेकेबल डिपॉजिट्स होते हैं। तो इसका मतलब है डिपॉजिट्स तो डायरेक्टली हमारे लेन देन में हो आते हैं, we can use chequeable deposits as medium of exchange. तो इसका मतलब यह है कि अब वो जो एम वन या एम टू की डेफिनेशन हमने एक पिछले लेक्चर में पढ़ी थी, अब हम उस मनी की बात करते हैं। तो उसके लिए हम देखेंगे कि Money Supply Process में मल्टीपल डिपॉजिट क्रिएशन कैसे होती है। अब यहाँ पे एक बात आपको क्लियर होनी चाहिए जो आपने पिछले एक लेक्चर में पढ़ी भी है, और वो ये है कि जो बैंक डिपॉजिट्स होते हैं वो मनी का मेन कंपोनेंट, यानी कि अगर Central Bank की मनी में देखें तो पाकिस्तान के केस में मनी इन सर्कुलेशन ज्यादा है रिजर्व से, लेकिन जब आप एम वन या एम टू पे चले जाएंगे तो फिर जो डिपॉजिट्स हैं कमर्शियल बैंक में लोगों के, वो करेंसी से ज्यादा है। ठीक है ना, ये हमने उसमें देखा था एम वन में थर्टी फाइव और सिक्सटी फाइव की रेशो थी, थर्टी फाइव परसेंट करेंसी और सिक्सटी फाइव परसेंट डिपॉजिट। अब इसका मतलब ये है, और ये हमेशा फिक्स नहीं रहती थर्टी फाइव सिक्सटी फाइव, ये तो जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू का डेटा हमें ये शो कर रहा था जो मैंने एग्जाम्पल के लिए आपके सामने ये शो कर। अब चूंकि बड़ा कंपोनेंट इसमें डिपॉजिट्स है, तो हम कहेंगे कि जो मनी सप्लाई है, जिसका मतलब है या एम वन या एम टू, अब इसका मतलब Monetary Base नहीं है, इसका मतलब एम वन या एम टू है, उसमें बड़ा कंपोनेंट चूंकि डिपॉजिट्स हैं बैंक के अंदर लोगों के, डिपॉजिटर्स के, इंडिविजुअल्स के, इंस्टीट्यूशंस के, तो इसलिए हम ये देखते हैं कि जब Central Bank रिजर्व सप्लाई करता है तो उससे डिपॉजिट क्रिएशन कैसे होती है।
और वो डिपॉजिट क्रिएशन नॉर्मली रिजर्व के मुकाबले में उसके मल्टीपल में होती है। यानी कि अगर एक सौ रुपए का रिजर्व ट्रांसफर होता है तो जो ओवरऑल डिपॉजिट क्रिएशन है वो एक सौ से ज़्यादा होती है, यानी कि उसके मल्टीपल में होती है। इसीलिए इसे कहते हैं मल्टीपल डिपॉजिट क्रिएशन। लेकिन वो लाजमी नहीं कि हर केस में हो, मसलन पहली एग्जाम्पल में वो शायद ना हो, लेकिन उसके बाद हम एग्जाम्पल्स पढ़ेंगे जिसमें ये होगा मल्टीपल डिपॉजिट क्रिएशन। अब एग्जाम्पल लेते हैं पहली, और पहली एग्जाम्पल ज़रा सिंपल वाली करते हैं। हम ये कहते हैं कि Central Bank एक ओ एम ओ कंडक्ट करता है, कितना? One billion rupees, one billion rupees का। अब चूंकि उसने वन बिलियन रुपीस के रिजर्व्स ट्रांसफर करने हैं कमर्शियल बैंक को, तो वो क्या करेगा? वो ओपन मार्केट परचेज करेगा, यानी कि सिक्योरिटी परचेज कर लेगा और रिजर्व ट्रांसफर कर देगा कमर्शियल बैंक के अकाउंट्स। इस इस एग्जाम्पल में हम कुछ अजम्पशंस ले लेते हैं। उन अजम्पशंस के अंदर पहला अजम्पशन ये है कि we will focus only on one bank. हमारे मॉडल में इस वक्त यह है कि कमर्शियल बैंक एक ही है और Central Bank तो है ही है। दूसरी तरफ हम ये कह रहे हैं कि जो पेमेंट्स होती हैं गुड्स एंड सर्विसेज की, वो सारी की सारी चेक के थ्रू होते हैं, करेंसी का एलिमेंट हम निकाल रहे हैं अपनी आसानी के लिए। सिंप्लीफाइड मॉडल लिया जाता है जब आप अपनी आसानी से कोई बात समझना चाह रहे हो, और वैसे भी जब समझना डिपॉजिट क्रिएशन हो तो करेंसी को साथ रखने का फायदा भी नहीं है। तो हमने अस्यूम कर दिया कर लिया कि सारे की सारी ट्रांजैक्शन चेक के जरिए होती। और तीसरी अजम्पशन हमने ये ले ली कि जो कमर्शियल बैंक है वो रिक्वायर्ड रिजर्व्स जो Central Bank की तरफ से हो वो तो रखने का पाबंद है, लेकिन एक्सेस रिजर्व्स होल्ड नहीं करेगा। जो ही एक्सेस रिजर्व क्रिएट होगा वो उसको लेंड कर देगा, मार्केट में लोन दे देगा। बात समझ आ गई? इसका मतलब यह है कि वो एक्सेस रिजर्व होल्ड नहीं करना चाहेगा कमर्शियल बैंक, जो कि इस वक्त एक ही है। अब ओ एम ओ हो गया, और मैंने जैसे कि पहले बताया कि ओ एम ओ परचेज होगा क्योंकि रिजर्व शिफ्ट करना है। रिजर्व का मतलब है कर मनी शिफ्ट करनी है, मनी बढ़ानी है मार्केट में, तो ओ एम ओ परचेज करेंगे। अब जब ओ एम ओ परचेज हुआ तो उसमें सिक्योरिटीज क्या हुआ, Central Bank ने परचेज की। तो जो बैंक ए, इस वक्त हमारे पास एक ही कमर्शियल बैंक है, उसका नाम हमने रखा है बैंक ए। तो बैंक ए की बैलेंस शीट में देखें तो उसके एसेट्स एक बिलियन से कम हो गए। क्यों? एक बिलियन की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज Central Bank ने परचेज कर ली, लेकिन साथ ही साथ उसके रिजर्व्स भी बढ़ गए, वो भी तो उसी का एसेट है। तो एक उसका एसेट कम हुआ, एक एसेट बढ़ गया, नेट में फिर बैलेंस हो गया। लेकिन आपने याद रखना है कि फर्क किस चीज पे पड़ा, रिजर्व्स पे। हमारा फोकस रिजर्व पे है क्योंकि वो मॉनेटरी लाइबिलिटी और उससे अल्टीमेटली डिपॉजिट क्रिएशन होनी। तो एक बिलियन से बैंक ए के रिजर्व्स बढ़ गए। अब सवाल यह है कि चेकेबल डिपॉजिट्स पे क्या फर्क पड़ा? अभी तक तो कुछ नहीं पड़ा।
ठीक है ना? क्यों? इसलिए कि गवर्नमेंट की सिक्योरिटी जो है वो Central Bank ने परचेज की और Central Bank ने रिजर्व उसके अकाउंट में क्रेडिट कर दिए, दैट्स इट। तो इसका मतलब ये है कि जब कस्टमर के डिपॉजिट पे कोई चेंज नहीं आया तो जो रिक्वायर्ड रिजर्व होते हैं वो तो कस्टमर के डिपॉजिट के ऊपर अप्लाई होते हैं, तो रिक्वायर्ड रिजर्व में कोई चेंज नहीं आएगा। लेकिन जो एक्सेस रिजर्व्स होते हैं कमर्शियल बैंक के, एक तो रिक्वायर्ड रिजर्व हो गया ना जो Central Bank की तरफ से तय किए जाते हैं, एक हो गया एक्सेस रिजर्व। तो अब वन बिलियन रिजर्व्स ट्रांसफर हो गए हैं, क्रेडिट हो गए हैं बैंक ए के अकाउंट में, जबकि उसके रिक्वायर्ड रिजर्व में कोई चेंज ही नहीं आया, तो पूरे का पूरा वन बिलियन एक्सेस रिजर्व बन जाए। तो इसका मतलब है एक्सेस रिजर्व वन बिलियन की हो गए और हमारी अजम्पशन के मुताबिक बैंक ए उसको होल्ड नहीं करना चाहेगा बल्कि उसको लेंड करना चाहेगा, लोन देना चाहेगा। तो उसने एक कस्टमर को लोन दे दिया। अब कस्टमर को जब लोन दिया तो उसको हम देखते हैं कि कैसे दिया और इससे उसकी बैलेंस शीट पे क्या फर्क पड़ा। पहले तो ये समझें कि जब कोई बैंक किसी कस्टमर को लोन देता है तो वो उसका एक डिपॉजिट, एक अकाउंट पहले ओपन करता है अपने पास, और लोन देने का तरीका ये है कि उसके अकाउंट में क्रेडिट कर देता है वो बैंक, कि कस्टमर का अकाउंट है बैंक के पास, तो कस्टमर को लोन देने का मतलब ये है कि उसके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया। अब ये जो क्रेडिट किया, इसके लिए हम देखते हैं कि क्या उसकी बैलेंस शीट पे क्या फर्क पड़ेगा बैंक ए की। अब ये लोन देने के बाद है, ये ओपन मार्केट परचेज पहले स्टेप में था, वो हो चुका, ये स्टेप टू आ गया। तो स्टेप टू में उसने क्या किया कि वो जो एक्सेस रिजर्व क्रिएट हो गया था वन बिलियन का, ये उसने लोन दे दिया। लोन दिया तो क्या हुआ कि सिक्योरिटीज तो पहले ही वन बिलियन से कम हो चुकी थी पहले स्टेप में, रिजर्व उसका वन बिलियन से बढ़ चुका था पहले स्टेप में। अब उसने क्या किया, वन बिलियन का लोन दे दिया। और आपको पता होना चाहिए कि जब कमर्शियल बैंक लोन देता है ये उसका एसेट होता है, लेकिन एट द सेम टाइम उसकी लाइबिलिटी भी इंक्रीज होगी। और वो क्या कि वो जो जिस कस्टमर के अकाउंट में क्रेडिट किया गया है वन बिलियन रुपीस, तो ये चूंकि उसका डिपॉजिट है उस कस्टमर का, तो कमर्शियल बैंक के ऊपर तो ये लाइबिलिटी बन गई। तो एक तरफ कमर्शियल बैंक का एसेट बढ़ गया वन बिलियन से, एक तरफ कमर्शियल बैंक की लाइबिलिटी बढ़ गई वन बिलियन से। अब स्टेप टू में हुआ क्या, बैंक ए ने एक डिपॉजिट क्रिएट कर दिया वन बिलियन उस एक्सेस रिजर्व से जो उसने सिक्योरिटी के अगेंस्ट लिया था। इसका मतलब यह है कि act of lending create money supply, यानी कि कमर्शियल बैंक का जो एक्ट ऑफ लेंडिंग है इट क्रिएट्स मनी सप्लाई, इससे मनी सप्लाई क्रिएट होती है। क्यों? इसलिए कि जो डिपॉजिट बन गया, आपको पता है deposit one to one M one या एम टू जो भी रेलेवेंट डिपॉजिट हो उसके उसकी रेलेवेंट डेफिनेशन के मुताबिक उसमें वन टू वन ट्रांसफर हो जाते हैं, यानी कि उसकी डेफिनेशन में आ जाते हैं।
अब स्टेप थ्री, उस कस्टमर ने क्या किया, उसने उससे एक प्लांट परचेज कर लिया और उसकी पेमेंट चेक के थ्रू कर ली, क्योंकि हमारी अजम्पशन में यह भी है कि हर पेमेंट चेक के थ्रू होगी। उसने वो कर दी पेमेंट। तो स्टेप थ्री में वो जिस कस्टमर ने वो लोन लिया उसने आगे पेमेंट कर दी, तो वो पेमेंट भी चेक के जरिए की। तो अब बैंक ए को क्या हुआ, अब बैंक ए की सिक्योरिटीज तो वन बिलियन से पहले कम हुई थी, उसके रिजर्व्स वन बिलियन से बढ़ गए थे, लेकिन आगे ये उसका फाइनल है, वो जो हमने लोन वाली बात की थी वो लोन वाली स्टोरी खत्म हो गई, क्योंकि उसने आगे पेमेंट कर दी और पेमेंट करने के बाद वहां पे स्टोरी एंड हो गई बैंक ए की, क्योंकि हमारे पास और तो कोई बैंक ही नहीं है। ठीक हो गया। अब इसका मतलब ये है कि जो अब ये नीचे लिखा हुआ है कि amount is transfer to another bank, जबकि हमारे मॉडल में बैंक एक है, तो इसीलिए हम यहां वो बाकी जो बैंक है वो हम कंसीडर नहीं कर रहे ना, तो हम अपनी स्टोरी को यहीं स्टॉप करेंगे। लेकिन नेट रिजल्ट ये हुआ कि जो बैंक ए है वो अपने एक्सेस रिजर्व्स जो वन बिलियन रुपीस के उसके बन गए थे, उसने सिर्फ उतना ही लोन दिया, उसके मल्टीपल में नहीं दिया। इसका मतलब है कि जब आ, एक ही बैंक को कमर्शियल बैंक, तो उसकी लेंडिंग कैपेसिटी जो है वो उसके अपने एक्सेस रिजर्व होल्डिंग से डिटरमिन होती है। उससे ज्यादा वो लोन देगा तो रिस्की हो जाएगा। रिस्क ऐसा हो सकता है कि उसने एक कस्टमर को भी लोन दे दिया, दूसरे को भी लोन दे दिया, अगर दोनों ने चेक लिख दिया तो फिर कमर्शियल बैंक पेमेंट कैसे करेगा, क्योंकि और तो कोई बैंक ही नहीं है इस वक्त हमारे सिस्टम में। Thank you.